हमारी की दूसरी लहर चल रही है ऐसे में सरकार ने वैक्सिनेशन के प्रोसेस में तेजी ला दिया है और रोजाना लाखो लोगों को वैक्सिन लगाई जा रही है शोशल मीडिया के जर्ये सरकार लगातार लोगों से यह अपील कर रही है कि वो वैक्सीन लगवाएं और अपने आपको सुरक्षित रखें वहीं बीदे कुछ हफ्तों से शोशल मीडिया पर लोगों के COVID-19 की वैक्सीन लेने की कई तस्वीरे भी सामने आ रही है जिसमें आम लोगों से सेलिब्रिटीज तक सब शामिल है जिसे देखते हुए अप केंदर सरकार ने भी इसे बढ़ावा देते हुए एक बड़ी घोशना की है गौर तलब है कि सरकार सुरवात से ही लोगों को वैक्सीन लेने के लिए प्रोचसाहित करती आई है इस बीच उन्होंने एक नया तरीका ढून निकाला है जो पहले ही शोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है सरकार ने लोगों से वैक्सीन लेने की तस्वीर पोस्ट करने और बदले में 5,000 रुपए देने का ऐलान किया है बता दें सरकार ने अपरैल में ही इस कॉन्टेस्ट को लॉंच किया था अब लोग ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीन लगवाएं इसके लिए ट्वीट के जरीए सरकार एक बार फिर इस प्रोग्राम को बढ़ावा दे रही है भारत सरकार ने बुद्धवार को ट्वीटर पर एक वीडियो पोस्ट किया जिसके साथ उन्होंने कैप्शन में लिखा हाली में कॉरोना वैक्सिन ली है यहां आपके पास लाको लोगो को टीका लगवाने के लिए प्रेरित करने का मौका है एक दिल्चस्प टैग लाइन के साथ अपनी टीका करण की तस्वीर साजा करें और पांच हजार जीतने का मौका पाए उन्होंने इसके लिए एक वेबसाइट का लिंक भी शेयर किया है आपको बता दे यह मौका 31 दिसंबर 2021 किस तक उपलब्द है साथ ही केंदर सरकार ने वीडियो में एक व्यक्ति की तस्वीर और टैग लाइन भी साजा की है जिन्होंने इस पहल में हिस्सा लिया था उन्होंने लिखा था जनजन ने ये ठाना है कोरोना को हराना है और वैक्सिन जरूर लगवाना है